नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 25 दिसंबर सोमवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। पिछले दो लोकसभा चुनाव से प्रदेश की 25 सीटों पर हार का सामना कर रही congress इस बार पांच माह के बाद होने वाले लोकसभा चुनाव में हार का क्रम तोड़ने की जद्दोजहद सहित जुटी हुई है। इसके लिए congress थिंक टैंक एक खास रणनीति पर काम कर रहा है। सूत्रों की माने तो congress थिंक टैंक लोकसभा चुनाव में अपने बड़े नेताओं को उतारने की तैयारी कर रहा है, जिससे कि चुनाव में भाजपा को कड़ी चुनौती दी जाए। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने रविवार को कहा कि मैंने चुनाव के वक्त भी कहा था कि अब की बार राजस्थान की जनता वर्तमान सरकार को उसकी योजनाओं को पूर्णतः नकारने वाली है। अंततः वही हुआ। पीएम मोदी की गारंटी पर विश्वास करते हुए राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तीनों जगह जनता ने ऐतिहासिक बहुमत देकर पूर्ण बहुमत वाली भाजपा की सरकार बनाई है। गजेंद्र सिंह शेखावत ने साल 2024 में नरेंद्र मोदी को तीसरी बार पीएम बनाने का जनता मन बना चुकी है, ये कहा था। भाजपा 2024 में चुनाव में 400 से अधिक सीटें जीतेगी। रविवार को पत्रकार वार्ता में गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि राजस्थान में जिस तरह से भ्रष्टाचार का बोलबाला था, उस सरकार से जनता बुरी तरह से त्रस्त थी। जिस तरह की थोथी घोषणाएं तत्कालीन सरकार कर रही थी, उसको जनता ने पूर्णतः अस्वीकार कर लिया था। राजस्थान के पुलिस महानिदेशक उमेश मिश्रा ने फर्जी डिग्री और मार्कशीट बनाने वाले गिरोह से जुड़े लोगों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बताया कि पुलिस मुख्यालय द्वारा इन गिरोह से जुड़े व्यक्तियों पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। उन्होंने ये कहा कि इसकी मॉनिटरिंग करेंगे। ये टीम प्रदेश एवं अन्य राज्यों में फर्जी डिग्री और मार्कशीट बनाने वाले विश्वविद्यालय एवं शिक्षण संस्थानों पर नजर रखेगी। रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की नई बॉडी को खेल मंत्रालय ने रविवार को सस्पेंड कर दिया। इसके साथ ही देश के खेल मंत्रालय ने भारतीय ओलंपिक संघ से फेडरेशन के मामलों के मैनेजमेंट के लिए एडहॉक कमेटी बनाने को कहा है। किसान महापंचायत से लेकर सरकार के इस फैसले का स्वागत किया गया है। किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष रामपाल जाट ने कहा कि खेल मंत्रालय के निर्णय से देश की रुकी हुई सांसें चालू हो गई। मंत्रालय का यह निर्णय सराहनीय है। राजस्थान के उप मुख्यमंत्री diya kumari ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश ने तरक्की के नए आयाम स्थापित किए हैं और तकनीक के नए युग का सूत्रपात हुआ है, जिससे भारत वैश्विक आर्थिक महाशक्ति के रूप में उभरा है। उन्होंने रविवार को यहां अपने विधानसभा क्षेत्र विद्याधर नगर में विकसित भारत संकल्प यात्रा में भाग लेते हुए ये बात कही। राजस्थान में bjp की सरकार बनने के बाद मंत्रिमंडल के गठन में हो रही देरी को लेकर सवाल उठने लगे हैं। bjp की पिछली सरकार यानी वसुंधरा सरकार में मंत्री और वर्तमान में निर्दलीय विधायक यूनुस खान ने भी तंज कसते हुए कहा है कि हम सबका निवेदन है, जनता का भी निवेदन है कि मुख्यमंत्री अपना काम तो शुरू करें, उनका मंत्रिमंडल एक्शन ले। अगर ऐसा नहीं हुआ तो जनता निराश हो जाएगी। जयपुर में सिविल लाइन स्थित अपने आवास पर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा, जब प्रदेश में congress की सरकार बनी थी तब भी इसी तरह की स्थिति हुई थी। एक बार जनता में गलत मैसेज चला गया तो उसे सुधारने का कोई उपाय नहीं होता है।
बारह में टीचर दंपत्ति के स्थान पर डमी टीचर्स की ओर से शिक्षण कार्य कराए जाने के मामले में अब शिक्षक दंपत्ति के बाद पीईओ और इसी स्कूल में नियुक्त एक महिला टीचर को भी शनिवार को निलंबित कर दिया गया है। शनिवार को पुलिस ने स्कूल पहुंचकर पिछले सात साल के हाजिरी रजिस्टर अपने कब्जे में लिए हैं। मामला बारह ज़िले के राजकीय प्राथमिक स्कूल राजपुरा का है। डीईओ पीयूष कुमार शर्मा ने बताया कि राजकीय प्राथमिक स्कूल राजपुरा में टीचर दंपति विष्णु गर्ग और मंजू गर्ग की ओर से स्कूल में नियमित उपस्थित नहीं होकर डमी तीन टीचरों को लगाने के मामले में लापरवाही बरतने पर शिक्षा निदेशालय ने पीईओ राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय संदुलक प्रिंसिपल कौशलेश सोनी के खिलाफ भी जाँच शुरू करते हुए उन्हें निलंबित कर दिया है। साथ ही स्कूल में डमी कर्मचारियों की सूचना विभाग को नहीं देने पर स्कूल में पदस्थ टीचर मौसमी मीणा को भी निलंबित कर दिया गया है। दो करोड़ रुपए से ज़्यादा महँगी कार में आए लोगों ने पैंतालीस रुपए के टोल टैक्स के लिए 20 मिनट तक हंगामा किया। महिला टोलकर्मी को गालियाँ दी और टोल मैनेजर को धक्का मारा। महिला टोलकर्मी की ओर से थाने में मामला दर्ज करवाया गया है। मामला अलवर ज़िले के भिवाड़ी शहर में फूलबाग थाना इलाके स्थित टोल नाके का है। रविवार सुबह साढ़े दस बजे धारूहेड़ा की दो बीएमडब्ल्यू कारें टोल के बूथ नंबर छह पर आकर रुकी। टोल बूथ पर उस समय टोल कर्मचारी सपना मौजूद थी। कोटा रेल मंडल के नागदा कोटा सेक्शन में स्वतंत्र रूप से अनुसंधान अभिकल्प मानक संगठन लखनऊ की टीम की ओर से hot buffet LHB pantry car का 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से परीक्षण किया गया। परीक्षण पूर्णतः सफल रहा। जयपुर में राज्य की सबसे ऊँची इमारत आईपीडी टावर का काम वित्तीय स्वीकृति के कारण अटक गया है। एसएमएस अस्पताल में निर्माणाधीन टावर 24 मंजिल तक बनना है, लेकिन पंद्रहवीं मंजिल तक ही छत डालने का काम बन पाया है। आगे की मंजिल निर्माण का काम रुक गया है। जेडीए और चिकित्सा विभाग ने सरकार को 77 करोड़ रुपए का स्वीकृत करने का प्रस्ताव भेजा है, लेकिन अभी तक इसकी अनुमति नहीं मिली है। आईआईटी बॉम्बे के पूर्व छात्रों ने सत्तावन करोड़ रुपए डोनेट किए हैं। ये पैसे सिल्वर जुबली रीयूनियन सेलिब्रेशन के मौके पर दिए गए। इसके लिए उन्नीस सौ अठानवे बैच के 200 से ज़्यादा पूर्व छात्रों ने रकम इकट्ठी की थी। आईआईटी में इस पैसे का इस्तेमाल हॉस्टल को सुधारने और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लैब स्थापित करने में किया जाएगा। साथ ही ज़रूरतमंद छात्रों के लिए स्कॉलरशिप भी शुरू की जाएगी। जयपुर में रविवार का दिन कुछ खास रहा, जहाँ गुलाबी नगरी की गुलाबी ठंड और हल्के कोहरे के बीच बच्चों का ज़बरदस्त जोश देखने को मिला। मौका था एयू जयपुर मैराथन की ओर से आयोजित दसवीं किड्स मैराथन का। इसमें तीन हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने दौड़ लगाई। एयू जयपुर मैराथन और रेयान इंटरनेशनल स्कूल के सहयोग से आयोजित किड्स मैराथन की शुरुआत मानसरोवर स्थित वीटी रोड से हुई। इसमें चार अलग अलग कैटेगरी में बच्चों ने भाग लिया। राजस्थान में कड़ाके की ठंड ज़ोर पकड़ने लगी है और राज्य के पर्वतीय पर्यटन स्थल माउंट आबू में रविवार सुबह कड़ाके की ठंड एवं कोहरे से लोग परेशान हुए। माउंट आबू में न्यूनतम तापमान तीसरे दिन भी एक डिग्री सेल्सियस पर अटका रहा, जिससे लोग कड़ाके की ठंड में ठिठुरने लगे। वहीं कोहरा छाया रहा, जो दिन चढ़ने के बाद धीरे धीरे समाप्त हो गया।
जालौर में कुलदेवी ब्रह्माणी माता के वार्षिक उत्सव में शामिल होने गुजरात के दिशा गांव से एक सौ इक्यावन श्रद्धालु जालौर पहुंचे। ये श्रद्धालु छह दिन की पैदल यात्रा करने के बाद शहर पहुंचे तो लोगों ने फूल बरसाकर इनका स्वागत किया। रविवार शाम ब्रह्माणी माता का वार्षिक उत्सव शुरू हुआ। दिशा से आए श्रद्धालु ब्रह्माणी माता के मंदिर में आयोजित एक शाम माता जी के नाम भजन संध्या कार्यक्रम में शामिल हुए। गुजरात के दिशा गांव से ये टोली 19 दिसंबर को रवाना हुई थी। बैंड बाजे के धुन और माता जी के भजनों पर नाचते गाते ये श्रद्धालु रविवार को जालौर पहुंचे। जयपुर में जवाहर कला केंद्र के अलंकार दीर्घा में चल रहे तीन दिवसीय क्रिएटिव हार्ट उत्सव में डॉक्टर प्रशांत शर्मा और नीरव कुलश्रेष्ठ इंसेन की अद्भुत कला को देखकर कला प्रेमी चकित रह गए। इनकी बनाई पेंटिंग्स की खासियत ये है कि अंधेरा होते ही इनके रंग बदल जाते हैं। दिन की रोशनी में ये पेंटिंग आम चित्रों की तरह ही नजर आती है, लेकिन कलाकारों ने जैसे ही दीर्घा में अंधेरा कर उन पेंटिंग्स के सामने लगी लाइटों को चालू किया तो सभी पेंटिंग्स में त्रिआयामी प्रभाव के साथ रंगों की स्वप्निल आभा दमकने लगी। नियाग्रा फॉल, बुजुर्ग खलीफा, बाघ की घूरती आंखें, श्री राम सहित और भी ऐसी कई पेंटिंग्स थी जो अंधेरे में बहुत खूबसूरत नजर आई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।